ओके बच्चों, तो लास्ट क्लास में हम formulating a Quadratic equation discuss कर रहे थे। हमने चार क्वेश्चंस डिस्कस किए। अ, मैं श्योर हूँ कि आपको बहुत मज़ा आया होगा। आज थोड़ा सा डिफ़िकल्टी लेवल ज़्यादा होगा। आज फिर से हम तीन क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। अगर आपको पिछले क्वेश्चन से डिफ़िकल्ट लगे तो इनको ट्राई मत कीजिए, अभी ट्राई मत कीजिए। जब आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाए उसके बाद आप ज़रूर ट्राई कीजिए। पहला क्वेश्चन देखते हैं। Sum of areas of two squares is 468, difference of their perimeter is 24. अब हमें Quadratic इक्वेशन फॉर्म करनी है। सबसे पहले तो रिकॉल कीजिए कि कोई भी अगर स्क्वायर है, अगर उसकी साइड x है, क्योंकि चारों साइड्स बराबर होती हैं, तो उसका जो एरिया होता है वो होता है एक्स स्क्वायर और पैरामीटर होता है 4x। ठीक है, अब इस प्रॉब्लम को करने के दो तरीके हैं। एक तो हम एक वेरिएबल ही फिक्स कर लें, एक्स स्क्वायर ही या एक्स, तो हमें साइड लेंथ पता करनी है, हमने साइड लेंथ मान ली एक्स। अब हमें बाकी जो कंप्यूटेशन चाहिए वो सब एक्स की टर्म्स में चाहिए। अगर एरिया की बात करें तो आप इस तरह देख सकते हैं कि एरिया एक्स स्क्वायर है पहले स्क्वायर का, तो दूसरे का होगा 468 माइनस एक्स स्क्वायर, क्योंकि दोनों का जोड़ 468 है। ठीक है, अगर पैरामीटर की बात करें तो डिफरेंस ऑफ देयर पैरामीटर, तो अगर इसका 4x है तो इसका पैरामीटर होगा 24 प्लस 4x, क्योंकि डिफरेंस हमें दे रखा है। अगर हमें a माइनस बी 24 दे रखा है तो a जो होगा वो b प्लस 24 होगा। इसलिए अगर मेरा b 4x है तो दूसरे स्क्वायर का जो पैरामीटर होगा वो होगा 24 प्लस 4x। तो ये एरिया हो गया, ये पैरामीटर हो गया। ठीक है, अब यहाँ से भी हमें डायरेक्टली नहीं दिख रहा है कि हम कैसे आगे बढ़ें, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अगर हम एरिया से इक्वेशन फॉर्म करें, क्योंकि हमें Quadratic इक्वेशन फॉर्म करनी है, तो x square 468 प्लस, और हमें चाहिए दूसरे स्क्वायर का एरिया। ठीक है, एरिया के लिए हमें उसकी साइड चाहिए। अब आप देखिए यहाँ से कि ये है perimeter of second square. Perimeter क्या होता है? 4 मल्टीप्लाई बाय साइड। तो अगर मैं 4 कॉमन ले लूँ तो मेरी साइड है 6 प्लस एक्स, इसलिए यहाँ पर 6 प्लस एक्स होल स्क्वायर हो जाएगा। फिर से समझ लीजिए हमें क्या-क्या गिवन था। एरिया गिवन था दो स्क्वायर का सम ऑफ एरियाज 468 और difference of their perimeter is 24।
मैंने माना साइड लेंथ है x पहले स्क्वायर की, तो एरिया हो गया एक्स स्क्वायर, पैरामीटर हो गया फोर एक्स। अब difference of parameter a minus b twenty four दे रखा है, इसलिए twenty four plus four x parameter हो गया दूसरे स्क्वायर का। Twenty four plus four x को हम लिख सकते हैं four multiply six plus x, इसका मतलब दूसरे स्क्वायर की साइड लेंथ हो गई सिक्स प्लस एक्स। अब साइड लेंथ अगर सिक्स प्लस एक्स है तो उसका एरिया होगा six plus x whole square. अब हमें दे रखा है sum of areas four six eight, इसलिए x square plus six plus x whole square equal to four six eight. Simplify आपको करना आता है, फिर से याद कर लीजिए a plus b whole square का formula a square plus two a b plus b square, ये आपका ए ये बी, तो thirty six plus twelve x plus x square हो गया four six eight. Further simplification काफ़ी आसान है, two x square plus twelve x और फोर सिक्स एट में से आपको थर्टी सिक्स माइनस करना है, तो थर्टी सिक्स माइनस करना आसान है, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, फोर थ्री टू। क्योंकि टू कॉमन है सब में तो आप टू से डिवाइड कर सकते हैं, आप यहाँ भी छोड़ देंगे तो भी आंसर करेक्ट होगा। X square plus six x minus two one six equal to zero, ये हो गई आपकी रिक्वायर्ड Quadratic इक्वेशन। ठीक है, अगला क्वेश्चन फिर से काफ़ी इंटरेस्टिंग है, थोड़ा सा समय दीजिए, समझने की कोशिश कीजिए। एक टू डिजिट नंबर है, product of digits is twelve, ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल टू डिजिट नंबर ले लीजिए फोर्टी थ्री, तो डिजिट्स का प्रोजेक्ट प्रोडक्ट फोर मल्टीप्लाई थ्री हो गया ट्वेल्व, इस तरह का कुछ नंबर है। अगर थर्टी सिक्स ऐड किया जाए तो डिजिट्स इंटरचेंज देयर प्लेसेस, इसका मतलब कि कोई भी नंबर हो और उसमें मैंने अगर थर्टी सिक्स ऐड किया तो डिजिट्स इंटरचेंज देयर प्लेसेस, फोर्टी थ्री का थर्टी फोर हो गया, उल्टा हो गया। अब इंटरचेंज देयर प्लेसेस का मतलब है कि टेंस पे जो पोजीशन है वो वंस वाली पोजीशन हो गई, तो ये पोजीशन है आपकी टेंस पे और ये पोजीशन है आपकी वंस पे, ये हो गई इंटरचेंज। ठीक है, अब आपको Quadratic इक्वेशन फॉर्म करनी है। आपने फिर से मान लिया जो टेंस डिजिट है वो x है। अब आपको क्या गिवन है, पहली चीज है कि प्रोडक्ट ऑफ Digits is twelve. Tens digits आपने मान ली, किसी भी नंबर के लिए टू डिजिट नंबर के लिए आपको टेंस डिजिट चाहिए और वंस डिजिट चाहिए। टेंस डिजिट आपने x मानी, दोनों का प्रोडक्ट ट्वेल्व है, इसका मतलब जो आपकी वंस डिजिट है वो हो गई ten by twelve by x. ठीक है, अब हम कह रहे हैं कि अगर थर्टी सिक्स ऐड किया जाए नंबर में तो डिजिट्स इंटरचेंज हो जाएंगे। सबसे पहले तो नंबर क्या है वो पता कीजिए। टेंस डिजिट पता है, वंस डिजिट पता है, तो नंबर क्या होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर टेंस डिजिट पता है फोर है, वंस डिजिट थ्री पता है, तो नंबर क्या होगा, four multiply ten plus three. तो इसी तरह ten multiply x plus twelve by x. अगर इसमें थर्टी सिक्स ऐड किया तो एक नया नंबर मिलेगा जहां डिजिट्स इंटरचेंज हो जाएंगी। इसका मतलब कि जो आपका वंस डिजिट है वो क्या है, ट्वेल्व बाय एक्स, ये बन जाएगा टेंस डिजिट, इसलिए हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, और जो टेंस डिजिट्स है वो आपका हो जाएगा वंस डिजिट। ठीक है, जैसे कि अगर फोर्टी थ्री का उल्टा किया थ्री फोर, तो three multiply ten plus four लिखेंगे आप, इसलिए मैंने लिखा twelve by x multiply ten. पहले लिखा था एक्स को टेन से मल्टीप्लाई किया था, अब ट्वेल्व बाय एक्स को टेन से मल्टीप्लाई किया। अगर यहाँ तक क्लियर है तो अब हमें सिर्फ सिंप्लीफाई करना है। एक्स को लेफ्ट हैंड साइड में लेके आया तो नाइन एक्स हो गया, थर्टी सिक्स की जगह thirty six, twelve by x और ये है one twenty by x. One twenty by x को लेफ्ट हैंड साइड में लेके आया तो वो हो गया माइनस, इसलिए ट्वेल्व माइनस वन ट्वेंटी जो कि हो गया वन हंड्रेड एट। अब आपको x डिनोमिनेटर में है, एलसीएम के तौर पे लेना पड़ेगा। उससे पहले आप एक क्विक ऑब्जर्वेशन है कि नाइन कॉमन है, क्योंकि नाइन कॉमन है तो आप सबको नाइन से डिवाइड कर दीजिए, तो आपकी इक्वेशन हो गई x plus four minus twelve by x equal to zero. X आपने डिनोमीटर में ले लिया एलसीएम, तो x square plus four x minus twelve equal to zero. X right hand side में जीरो से जाके मल्टीप्लाई होगा, जिसके कारण कि वो जीरो हो जाएगा, इसलिए आपकी रिक्वायर्ड इक्वेशन आ गई अब ये क्वेश्चंस डिफिकल्ट ज़रूर है, लेकिन एक बार आपको समझ में आ गया तो इस तरह का क्वेश्चन अगर पूछा जाता है तो आप आसानी से कर पाएंगे, जो कि नंबर बेस्ड है, जहां आपको यूनिट डिजिट, टेंस डिजिट, इनके बीच में कुछ रिलेशन दिया गया है। इसी ही तरह का एक क्वेश्चन है जो पहली बार में बहुत मुश्किल लगेगा, लेकिन जब आप वापस इस तरह के क्वेश्चंस देखेंगे तो आप ज़रूर कर पाएंगे। ज़्यादातर ये क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं कि आठ मज़दूर एक काम बारह दिन में कर पाते हैं, फिर एक मज़दूर इतने दिन में, तो चार मज़दूर कितने दिन में कर पाएंगे। इस तरह के क्वेश्चंस आपने ज़रूर देखे होंगे। ये क्वेश्चन उसी से मिलता जुलता है। दो वाटर टेप्स हैं, दो नल हैं, जो कि टैंक को 75 बाय एट आवर्स में भरते हैं। जो टेप्स हैं, जो नल हैं, उसमें एक बड़ा है, एक छोटा है। बड़ा वाला नल टेन आवर्स कम लेता है छोटे वाले से टैंक को भरने में। ठीक है, अब आपको Quadratic इक्वेशन फॉर्म करनी है कि छोटे वाला नल कितना टाइम लेगा। ठीक है, तो फिर से मान लिया एक्स लेगा। अब हमें क्या गिवन है कि बड़े वाला नल टेन आवर्स कम लेता है, तो इसलिए जो लार्जर है वो टाइम लेगा एक्स माइनस टेन। ठीक है, अब हमें क्या दिया गया है कि अगर दोनों नल आप एक साथ चला दें तो टाइम लगेगा seventy five by eight hours. यहाँ समझना बहुत ज़रूरी है, दोनों एक साथ चलाने का मतलब ये नहीं है कि आपने छोटे का एक्स ऐड कर दिया, बड़े का एक्स माइनस टेन ऐड कर दिया और टाइम हो गया सेवेंटी फाइव बाय एट। नहीं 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 नहीं, वो अलग-अलग इतना टाइम लेते हैं। एक साथ चलाएंगे तो आप उन दोनों टाइम को ऐड नहीं कर सकते। इसको ज़्यादा अच्छा है इस तरीके से समझें कि अगर स्मॉलर जो है, छोटे वाला है, उसको एक्स आवर्स लगते हैं टैंक को भरने में, ठीक है, तो यूनिट एक आवर में कितना भरेगा टैंक, तो वन आवर में जो टैंक, टैंक भरेगा वो वन बाय एक्स होगा। इसी तरह जो लार्जर है वो वन आवर में कितना भरेगा, वो one by x minus ten time लेगा। और अगर दोनों को एक साथ चला दें तो हमें गिवन है कि टोटल टाइम लगेगा सेवेंटी फाइव बाय एट। इसका मतलब है कि दोनों जब एक साथ चल रहे हैं तो सेवेंटी फाइव बाय एट आवर्स लग रहा है। एक आवर में यूनिट आवर, फिर से दोनों एक साथ चलते हैं, बोथ तो एक आर में कितना भरेंगे? एट बाय सेवेंटी फाइव। ठीक है, अब तीनों की यूनिट सेम है। एक आर में स्मॉलर वाला जो टैंक भरेगा वो वन बाय एक्स भरेगा, लार्जर वाला भरेगा one by x minus ten, और दोनों एक साथ भरेंगे एट बाय सेवेंटी फाइव। इसका मतलब कि one by x plus one by x minus ten हो गया एट बाय सेवेंटी फाइव। अब आपको एलसीएम लेना आना चाहिए। लेफ्ट हैंड साइड का आपने एलसीएम लिया तो x, यहाँ पे डिनोमिनेटर में x माइनस टेन है तो वन मल्टीप्लाई होगा x माइनस टेन से, और x माइनस टेन क्योंकि ये जो वन है ये x माइनस टेन से मल्टीप्लाई होगा, ये वन x से मल्टीप्लाई होगा, equal to eight by seventy five. Simplify करेंगे तो टू एक्स माइनस टेन और आप डिनोमीटर में x by x minus ten eight by seventy five. Further simplify कर लीजिए। उससे पहले चाहें तो आप देख सकते हैं कि न्यूमरेटर में टू कॉमन है, आप न्यूमरेटर को लिख सकते हैं x minus five divided by x, x minus ten equal to four by seventy five. अब ये सेवेंटी फाइव आपका इधर न्यूमरेटर में जाके मल्टीप्लाई होगा, फोर इधर जाके मल्टीप्लाई होगा, तो seventy five x minus seventy five multiply five equal to four x square minus forty x. ठीक है, अब सेवेंटी फाइव मल्टीप्लाई फाइव, उससे अच्छा है कि आप सेवेंटी मल्टीप्लाई फाइव कर लीजिए। Seventy multiply five three fifty, five multi five, five multiply five twenty five, three fifty plus twenty five three seventy five. तो आपका फर्दर सिंप्लीफाई हो गया four x square minus forty x minus seventy five x minus three seventy five equal to zero, जो कि हो गया four x square minus one one x और minus three seventy five equal to zero. जितने भी नोट्स मैं प्रिपेयर कर रहा हूँ आपको जल्द ही सारे प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। अगर आपको क्वेश्चन डिफिकल्ट लग रहा है आप बिल्कुल आंसर देख लीजिए, अप्रोच याद रखिए कि इस तरह के क्वेश्चंस को क्या किस तरीके से अप्रोच किया जाता है। अगर आपको अप्रोच याद रहेंगी तो सिमिलर क्वेश्चंस हम फिर से डिस्कस करेंगे इसी चैप्टर में, जहां कि आप आसानी से उनको सॉल्व कर पाएंगे। नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे कि Quadratic इक्वेशन को सॉल्व कैसे किया जाता है। Thank you.